नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Knowledge Circle पर। दोस्तों, यूपी बीएड के एडमिशन की रैंक जारी हो गई है और मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने अपनी अपनी रैंक देख ली होगी। अगर आप लोगों ने अभी तक अपनी रैंक नहीं देखी है तो आप लोग अपनी आईडी को लॉगिन कीजिए, वहां से आप डाउनलोड स्कोर कार्ड पर जाइए, वहां से स्कोर कार्ड को डाउनलोड कीजिए और आपकी रैंक पता चल जाएगी। स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज उसमें अलग-अलग रैंक दी है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपकी कैटेगरी वाइज कितनी रैंक आ रही है और उस हिसाब से आपको सरकारी कॉलेज कितनी रैंक पर मिलने वाला है। दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, अभी कुछ ही देर बाद हम लोग काउंसलिंग के लिए एक वीडियो आप अपने चैनल पर डालेंगे, इसलिए अगर आप लोग काउंसलिंग की पूरी जानकारी चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए Knowledge Circle को और बगल में लगे बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि जैसे ही हम कोई लेटेस्ट अपडेट अपने चैनल पर डालेंगे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब जल्दी से शुरू करते हैं कि कितनी रैंक आने पर आपको सरकारी कॉलेज मिलने जा रहा है। दोस्तों, अब हम लोग कैटेगरी वाइज रैंक देखेंगे, कितनी रैंक बनने पर आपको सरकारी कॉलेज मिलने जा रहा है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे जनरल कैंडिडेट की। अगर आप लोग जनरल कैंडिडेट हैं तो आप लोगों को चाहिए होंगे कम से कम ढाई हजार रैंक। ढाई हजार रैंक के अंदर ही आपको सरकारी कॉलेज मिलेगा। हम ये कैटेगरी रैंक की बात कर रहे हैं, स्टेट की, स्टेट की जो रैंक रिलीज हुई है उसकी बात हम लोग नहीं कर रहे हैं। आपके अगर जनरल कैंडिडेट में ढाई हजार रैंक आ रही है तो श्योर आपको, आपको सरकारी कॉलेज मिलने वाला है। नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं ओबीसी की। अगर आप लोग ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आप लोगों को चाहिए होगी कम से कम रैंक साढ़े पांच हजार। साढ़े पांच हजार रैंक के अंदर ही आने पर आप लोगों को सरकारी कॉलेज मिलेगा। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे एससी की। एससी कैंडिडेट अगर आप, आप लोग हैं तो आप लोगों को चाहिए होगी साढ़े नौ हजार रैंक। साढ़े नौ हजार के अंदर ही आपको सरकारी कॉलेज अलॉट होगा। दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि जिस हिसाब से साढ़े छह लाख के तकरीबन फॉर्म फिल हुए थे बीएड एंट्रेंस एग्जाम में, उस हिसाब का कंपटीशन नहीं देखने को मिल रहा है। रैंक बहुत हाई नहीं आई है लोगों की, क्योंकि वन बाई थ्री की माइनस मार्किंग थी। बहुत से बच्चे उम्मीद लगाए थे कि हमारी रैंक बहुत अच्छी रहेगी, उस हिसाब से उनकी रैंक नहीं आई है, तो कंपटीशन बहुत ज्यादा नहीं देखने को मिल रहा है जिस हिसाब की उम्मीद थी। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे एसटी कैंडिडेट की। अगर आप लोग एसटी कैंडिडेट हैं तो आप लोगों को चाहिए होगी यहाँ पर साढ़े सॉरी तेरह हजार के अंदर आपको रैंक चाहिए होगी। अगर आपकी तेरह हजार के अंदर रैंक आ रही है तो आपका सिलेक्शन सरकारी कॉलेज में कंफर्म है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे फीमेल की। फीमेल कैंडिडेट अगर आप लोग हैं तो आपको चाहिए होगी कम से कम पंद्रह हजार रैंक। पंद्रह हजार के अंदर आपकी रैंक आ रही तो आपका सिलेक्शन श्योर है सरकारी कॉलेज में। दोस्तों, आपको बता दें फीमेल की इतनी कम रैंक में भी सिलेक्शन क्यों होगा, उसका कारण ये है कि यूपी में बहुत से ऐसे कॉलेज हैं जहां पर सिर्फ गर्ल्स की ही सीटें हैं, इसलिए यहां पर गर्ल्स की सीटें ज्यादा होने के कारण गर्ल्स की जो रैंक है वो काफी कम जाती है। तो आपकी अगर पंद्रह हजार रैंक बन रही तो आपका सिलेक्शन श्योर है फीमेल में।
दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं समाप्त होता है और अगले वीडियो में मैं आप लोगों को काउंसलिंग से संबंधित पूरी जानकारी देने वाला हूं, इसलिए आप लोग जुड़े रहिए Knowledge Circle के साथ। Knowledge Circle always with you. Thanks for watching this video.